सारी संगत को नमस्कार। मेरा नाम कल्पना है और मैं आगरा से हूँ। मेरी गुरुजी से जर्नी मेरे ख्याल से 2021 में स्टार्ट हुई थी। मेरी मेरी एक मैम है, नरेश कौर मैम। एक्चुअली वो मुझसे बोलती थी कि एक गुरुजी हैं, मैं तुझे तू मेरे पास बैठ टाइम से तो मैं तुझे मोबाइल पे दिखाऊंगी। मैंने कहा मैम पता नहीं किस गुरु गुरुजी के चक्कर में आ जाती हो तुम और मेरे को तो समझ में नहीं आता, इसलिए मुझे मत दिखाओ, पता नहीं क्या करती रहती हो। तो ऐसे करके मैंने उनको बोल दिया। फिर उन्होंने मुझसे बोला कि देख तू तू बैठ, क्योंकि तू शिव भक्त है, तू शिव जी की बहुत पूजा करती है, मैं मैं तुझे दिखाना चाहती हूँ। तब भी फिर मैंने बोला, क्योंकि क्या होता है कि वो थोड़ी सी बुज़ुर्ग हैं और ऐसे ही तुमसे उन, उन पे मोबाइल पे ना इधर उधर हो जाता है। मैंने कहा मैम प्लीज़ ध्यान से ऐसे ऐसे मत किसी पे ट्रस्ट किया करो, बस इतना मैंने कहा। उसके बाद उनकी बेटी है रिम्पी, जो कि लंदन में रहती है, और उन्होंने ना वो गुरुजी से अटैच हुई थी, गुरुजी से मतलब उसका जुड़ाव हुआ और काफ़ी लगाव हुआ, उसने प्रे किया और उसको उसको उसने जो अपना एक एक्सपीरियंस था ऑडियो वो उनको भेजा, एंड then ma'am ने वो ऑडियो मुझे भेजा। एंड सच में संगत जी वो ऑडियो मेरे पास नहीं है, एक्चुअली वो डिलीट हो गया और उनके पास भी डिलीट हो गया। उस ऑडियो में मैंने रिम्पी की जो एक्सपीरियंस गुरुजी के लिए सुना, उसमें यही था कि वो एक दिन लेटी हुई थी, वो गुरुजी को मानने लगी थी और एक दिन लेटी हुई थी, उसको इतना ट्रस्ट था कि उसका सारा कुछ गुरुजी ठीक कर देंगे। इवन उसकी मैरिज की जो ज्वेलरी थी वो काफ़ी मतलब प्रॉब्लम से गुजरी और आज उसे इतना बड़ा ट्रस्ट है कि गुरुजी हैं तो मेरा सब कुछ ठीक होगा, कुछ गलत हो ही नहीं सकता। एंड उसकी जो इन लॉज की ज्वेलरी थी, मतलब उसकी पेरेंट्स की जो ज्वेलरी थी इन लॉज के पास थी, मतलब अचानक उसको उन्होंने दे दी। ये उसका एक्सपीरियंस था एंड जो उसने उसमें शेयर किया था। और वो एक जो मैं आपको मेन बताना चाहती हूँ, उसका जो ऑडियो था उसमें था, उसने अपनी मम्मा को एड्रेस करके लिखा था कि मम्मा जो जो फ्रेगरेंस है गुरुजी की, कि मैं रात को ले मतलब मैं शायद वो रात में लेटी हुई थी एट कह रही मम्मा कहीं भी धूप बत्ती और अगरबत्ती नहीं थी, और कह रही मुझे इतनी खुशबू आई, इतनी खुशबू आई मेरी नाक में, मुंह में, गले में, मम्मी ऐसे भर गई मैं आपको बता नहीं सकती, मैं सारे में देखी जाऊँ। एंड that जो उसकी वॉल्यूम थी, जो जिस लहजे में मतलब आप बोलो उसने जो बोला था, मतलब जो गुरुजी के लिए मुझे ऐसे लग रहा था कि जो वो बोल रही थी जैसे वो बोलती जा रही थी और उसकी उसकी जो खुशबू है मेरे कानों में, आंखों में, आनागों में, सब में बहती जा रही है। एंड that day मैंने रियलाइज़ किया कि ये वास्तव में फिर मैंने मैम को, मैंने पूरा वो सुना। उसके बाद मैं कुछ अपने आप ही, मतलब जबकि ना मैंने गुरुजी का स्वरूप देखा था, ना मैंने गुरुजी को जाना था, मैम मेरे से बोलना चाह रही थी तो भी मैंने उनका नहीं सुना था। जस्ट मैंने एक रिम्पी का, उनकी डॉटर का सत्संग सुना था। उसके बाद संगत जी, मतलब मैं अपने आप ही जो एक ना मेंटली अट्रैक्ट हो जाना, वो मैं उनसे हो गई। उसके बाद अचानक मैं मैं एक्चुअली यूपी स्टेट गवर्नमेंट में टीचर हूँ, तो मेरे हस्बैंड डिफेंस में हैं और तो मैं आगरा में ही स्टे कर रही हूँ और वो अभी दिल्ली में पोस्टेड है। उसके बाद मैं अचानक स्कूल से आई तो उन्होंने मुझसे बोला कि मैं तुझे मंदिर दिखा के लेके आती हूँ जो आगरा में ये भाटिया जी हैं, भाटिया अंकल जी हैं, उनके द्वारा बनाया हुआ मंदिर है यहाँ कावेरी अपार्टमेंट्स में। तो मेरी जो फर्स्ट एंट्री हुई है भग गुरुजी के साथ, मैंने ना उनका मोबाइल पे कोई स्वरूप देखा, ना मैंने उनके बारे में कुछ पढ़ा। दैट वो उस उनकी ऑडियो एंड सीधा मेरे जो गुरुजी ने मुझे अपने चरण में लिया, वो सीधे मेरे गुरुजी के आगरा वाले मंदिर में एंट्री हुई। एंड वास्तव में संगत जी, आप कावेरी अपार्टमेंट में हम उतरे उस दिन पता नहीं क्या था कि वो हम नीचे से ही हमने कॉल किया, तो क्योंकि जो सिक्योरिटी वाले होते हैं नीचे उनको पता रहता है कि ऊपर मंदिर ऑन है या ऑफ है, खुला या बंद है। तो पता लगा कि वो बंद है। हम लोग पांच लोग ऑटो में गए, हमारे घर से काफ़ी टेन किलोमीटर पड़ जाता है। तो देन फिर बड़ा वो लग रहा था, मैं कह रही थी बताओ इतना अच्छा मन हुआ और हम आए एंड दर्शन हो नहीं पा रहे। और हम लौट ही रहे थे तो अचानक ऊपर से कॉल आया, जो संगत आई है नीचे उनको ऊपर भेज दो। उस दिन ज़्यादा संगत नहीं थी, बट संगत जी मैंने वो सीढ़ियों से ही जैसे एंट्री किया था, आपको मैं क्या बताऊं, मतलब एंट्री करते में कुछ लगा कि वास्तव में कुछ औरा है। एंड जाते ही गुरुजी के दर्शन करना, मतलब मैंने फर्स्ट टाइम किसी किसी का इतना ह्यूज स्वरूप देखा एंड जो पॉजिटिविटी थी, एंड वहाँ पहुँचे, वहाँ बैठे, एक शांति के अलावा, पीस के अलावा वहाँ कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था। और मतलब ध्यान कहीं जाता ही नहीं। अगर आप ध्यान से अगर किसी के चरणों में ध्यान लगाते हैं तो वास्तव में अपने आप ध्यान जाता है। इतना उनके अंदर पॉजिटिव ऑरा ऑरा था, मतलब ऐसे लग रहा था कि कोई चुंबकीय प्रभाव मेरी तरफ आ रहा है और मैं उनसे जुड़ गई।
फिर उसके बाद मैंने फिर गुरुजी का स्वरूप वगैरह इसमें देखा। फिर मैम के द्वारा ही मेरे पास अपने आप ही उन्होंने मुझे वो दी ब्लेसिंग्स। ये सब ब्लेसिंग्स हैं क्या है ये मुझे बाद में पता लगी, जैसे जैसे आप जुड़ते हो और वो आप उनका सत्संग सुनते हो तो उसके बाद पता लगता है। Then तो फिर वो मैंने अपने गले में डाला, अपने डॉटर के गले में डाला। मेरी डॉटर पीजी में करोलबाग में रह रही है, वो ड्यू से ग्रेजुएशन कर रही है। और उसके बाद हम लोग फिर मैम मेरे घर आई एंड वो उनका दिल ही से वो था, वो मेरी जिस बिल्कुल सास की तरह ही हैं, उनका दिल दिल से ये था कि मैं गुरुजी से अटा मतलब जुड़ूं और उनका वो करूं, क्योंकि आ, मैं शिव की भक्त हूँ। तो मैं जुड़ तो उसी दिन गई थी जिस दिन मैंने अब कावेरी अपार्टमेंट्स वाला मंदिर देखा था। एंड उसके बाद मैंने आ, मैं जब यहाँ आई तो मेरे हस वो मैंने ना मेरे हस्बैंड की जब दिल्ली पोस्टिंग आ गई तो मुझे आ, आ, अंदर के जो अकोमोडेशन है, क्वार्टर्स होते हैं, वो खाली करके मुझे बाहर आना पड़ा। तो जब मैं फर्स्ट टाइम जब आगरा गई थी, मैं आपको बताना भूल गई, तो मैंने उनसे यही कहा कि मैं पहली बार सिविल एरिया में रह रही हूँ, वो भी अकेली रहूँगी, डॉटर को भी मुझे अकेला छोड़ना है। वो टाइम मेरे लिए ऐसा आया एंड मैं वास्तव में बहुत भाग्यशाली हूँ। एटलीस्ट गुरुजी ने मुझे उस टाइम शिव महाशिव ने मुझे जोड़ा और मैंने उनसे यही कहा मुझे ऐसा घर दिलाना जहाँ मैं सेफ रह सकूँ और ये जो मेरा डिसीजन है अकेले रहने का जॉब करके, वो बिल्कुल सही डिसीजन हो, क्योंकि मेरे हस्बैंड तैयार नहीं हो रहे थे कि तो मैं कैसे मैनेज करूँगी। एंड टच वुड संगत जी, ये डिसीजन जो गुरुजी ने मुझे दिया एक अलग पॉजिटिविटी से, वो मेरा बिल्कुल सही निकला और मैं आराम से यहाँ पे रह रही हूँ। उसके बाद मैम आई और उन्होंने मेरे हस्बैंड से ऐसे बोला कि बड़े मंदिर के बारे में बताया, तुम लोग जाना। एंड मेरा यही मन था कि मैं पूरे विद फैमिली के, मेरी सिंगल डॉटर है एक ही, मैं हस्बैंड और डॉटर है, मेरा ये मन था कि मैं जब जाऊँ तो परिवार के साथ बड़े मंदिर जाऊँ। That day बिल्कुल कुछ ऐसा बना शाम को कि हस्बैंड हाँ आर के पुरम हेडक्वार्टर में पोस्टेड हैं, तो मैंने बोला कि आ जाना। उन्होंने कहा मैं नहीं आ पाऊँगा तो तुम लोग निकल जाओ। मैं निकलने वाली थी एंड गुरुजी को बुलाना तो था ही अपने पास, तो कहते हैं डिफेंस वालों का तो अलग ही गुरुजी के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रहता है, जो कि मुझे बाद में मैंने जब सबके सुने सत्संग तब मुझे पता लगा। तो अचानक वो फ़ोन करके बोलते नहीं नहीं तुम रुको, हम लोग गाड़ी से चलेंगे। तो फर्स्ट टाइम संगत जी गुरुजी ने मुझे पूरी फैमिली के साथ बड़े मंदिर बुलाया और मुझे उनका वहाँ से आशीर्वाद मिला। क्या चीज़ थी, मतलब वास्तव में जो मैम ने मुझे बताया था दैट शिवलिंग में वो अट्रैक्शन है कि कुछ पूछिए मत। एंड फिर मैं वहाँ हम लोग दर्शन करके आए। That day लंगर प्रसाद था, हमने तीनों ने लंगर प्रसाद किया। और फर्स्ट डे ही मुझे गुरुजी के जो अंदर मंदिर में बैठने के लिए स्थान मिलता है, वो स्थान मुझे, हम तीनों को वहाँ पे मिला। तो मैंने अपने को बहुत ब्लेस समझा। वास्तव में मुझे उस दिन ये एहसास हुआ कि मैं थोड़ी बहुत शिव भक्त हूँ, इसलिए कि मुझे ये स्थान थोड़ा बहुत बैठने को शायद मिला है। फिर उसके बाद मैंने जब इस पे देखा तो नितिन अंकल से जुड़ी, उनके उस पर जुड़ी तो मैं उनके सत्संग सुनने लगी। तो जस्ट मेरी जब मैं उनका एक लाइव सत्संग सुन रही थी तो मेरी उनसे लाइव बात हुई कि मैं ऐसे ऐसे हूँ, अभी जुड़ी हूँ और मेरा नाम ये है और हस्बैंड मेरे डिफेंस में। एंड टचवुड मतलब कहते हैं ना कि नितिन अंकल अंकल भी वही उनकी बॉडी रिस्पॉन्स करती है जो गुरुजी कराते हैं। तो उनका तुरंत मेरे पास मैसेज का रिप्लाई था कि अरे वाह, आप डिफेंस से हैं और ऐसे ऐसे डिफेंस वालों का तो गुरुजी का वो रहता है। Then फिर पर्सनल पे मैंने नितिन अंकल को रिक्वेस्ट भेजा कि मुझे ब्लेसिंग्स के लिए, तो उन्होंने कहा कि आप वो फॉर्म फिल करो या वो करो। एंड मैं आपको सच बताऊं कि मुझे ना मीडिया में ज़्यादा कुछ नहीं आता, मतलब मैं व्हाट्सएप चला लेती हूँ और मतलब फेसबुक पे मेरी डॉटर की जो फेसबुक आईडी खुली हुई है मैं उस वो ओपन कर गई है, तो मैं उसी से ही सत्संग वगैरह सुनती हूँ और गुरुजी का फर्स्ट मैसेज मैसेज के हिसाब से मैं अपनी लाइफ को आ, मोड़ती हूँ। तो फिर मैंने फिर ऐसे ही मैंने बोल दिया, पता नहीं आ, संगत जी मैंने फॉर्म नहीं भरा था, क्या हुआ सच मतलब स, स, इन्होंने नितिन अंकल जी ने मुझे ब्लेसिंग्स पोस्ट कर दी एंड मेरे पास गुरुजी की ब्लेसिंग्स आ गई, चरण स्वरूप, गुरुजी का स्वरूप और ब्रेसलेट एंड उनके लॉकेट्स, और वो मुझे मिल गए। तो मैं उसमें भी अपने को थोड़ा लकी समझने लगी एंड वो सारा मेरे पास आ गया। उसके बाद तो लाइफ इतनी अच्छी चल रही है। देखिए प्रॉब्लम्स तो सबकी लाइफ में होती हैं। मेरी डॉटर अकेली रह रही है वहाँ पे, मुझे अब उसकी बिल्कुल चिंता नहीं रहती। एज ए गर्ल चाइल्ड मुझे थोड़ी, क्योंकि फर्स्ट टाइम मतलब स्टेशन से एक एयरफोर्स, हम लोग शुरू से एयरफोर्स स्टेशन के अंदर ही रहे हैं और बाहर वो कभी रही नहीं, इवन सिविल एरिया में भी नहीं रही, तो मेरे लिए दिल्ली के माहौल के हिसाब से बहुत वो लगता था। लेकिन अब ऐसा है कि कोई वीक ऐसा नहीं जाता, अगर उसकी कुछ रिक्वायरमेंट ज़्यादा ही वो बिजी हो तो बात अलग है, अदरवाइज वो हर मंडे हर वीक गुरुजी के मंदिर जाती है। गुरुजी ने उसको अपने चरणों में ऐसा लगाया है। कहती है मम्मा मुझे ऐसा लगता है जब मैं वहाँ मंदिर में जाती हूँ कि मेरा कोई है या मेरे सर पे कोई हाथ रख रहा है, इतना मुझे अच्छा लगता है वहाँ जा कर के। तो मैं गुरुजी का जो फेसबुक का जो फर्स्ट मैसेज होता है, मेरी लाइफ की शुरुआत उसी से होती है। मैं पाँच मिनट उनको प्रणाम करती हूँ, वो मुझसे क्या कहना चाह रहे हैं क्या नहीं कहना चाह रहे हैं। मैंने अभी तक अपना सत्संग शेयर ऐसे नहीं किया और जहाँ सत्संग हुआ है, नरेश कौर मैम की बेटी जो लंदन से लौट के आई, तो हम लोगों ने मिलकर सत्संग कराया, तो वहाँ शेयर मैंने किया था। एंड वास्तव में मेरी लाइफ इतनी स्मूथ हो गई है। देखो चीज प्रॉब्लम्स तो रहती हैं, लेकिन एक जो कहते हैं ना कि ऐसा लगता है कि कोई है जो हमसे ये कह रहा है कि ऑल is well, तो वो मेरे को अंदर से महसूस होता था। अदरवाइज मैं काफ़ी चिंता करती रहती थी उसके लिए। एंड बाकी की मेरी लाइफ इतनी स्मूथ चल रही है एंड एक इतना विश्वास आ जाता है कि कोई है जो आपके लिए है और हमेशा आपके लिए खड़ा रहेगा और आपके लिए कभी कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी। ये एक विश्वास रहता है, और होगी भी तो लगता है कि उस प्रॉब्लम से वो स्मूथ निकाल के लेके आ जाएंगे। एक मेरी पर्सनल प्रॉब्लम थी, that time मैं कह तो रही हूँ कि मैं इतनी प्रॉब्लम्स में उनके पास साथ जुड़ी जो कि मैं उनके बारे में जानती नहीं हूँ, और वो प्रॉब्लम मेरी इतनी स्मूथ निकली, इतनी स्मूथ निकली, मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ। बहुत ही स्मूथली उस प्रॉब्लम से उन्होंने मुझे निकाल दिया, जबकि ऐसा लग रहा था कि शायद मैं उस प्रॉब्लम से नहीं निकल पाऊंगी, बट इतनी स्मूथली उन्होंने मुझे निकाला और इसके लिए मैं गुरुजी का शुक्राना करती हूँ। एंड nitin uncle आपका भी शुक्राना करती हूँ कि मुझे आपकी blessings मिली एंड मेरा आज है। मैंने गुरुजी का, मेरे को मेडिकल प्रॉब्लम्स भी रहती थी एंड संगत जी वो बिल्कुल मेरी ठीक है, क्योंकि मैंने लोटा ब्लेस कराया था बड़े मंदिर से और मैं कर, कर लेती हूँ। nitin uncle जी का सत्संग सुनती हूँ, बट लाइव नहीं सुन पाती क्योंकि मैं स्कूल में टीचर हूँ तो मेरे क्लास होती है, लेकिन मैं स्कूल से आके मैं उनका सत्संग सुनती हूँ तो ऐसा लगता है कि लाइफ में क्या है। मंत्र जाप से वास्तव में एक शक्ति आती है, घर में गूंजता है। मैं अकेली रहती हूँ, मुझे गुरुजी ने ये अनुभव नहीं कराया आज तक कि मैं घर में अकेली रह रही हूँ। ये सबसे बड़ी पॉजिटिविटी है जो उन्होंने मैं मुझे दी। लाइफ में शुक्राना तो कम पड़ जाएगा, शुक्राना वर्ड मेरे हिसाब से बहुत छोटा होता है, हम उस उनका क्या शुक्राना कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने हमें अपनी शरण शरण में लिया और हमें आशीर्वाद दिया, इसका वास्तव में शुक्राना है सबके लिए। संगत जी कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कीजिएगा। जय गुरु जी, शुक्राना। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय।